राष्ट्रीय हिंदू युवा वाहिनी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रजत चावड़ा ने Shimla में प्रदेश और जिला कार्यकारिणियों के पदाधिकारियों के साथ बैठक कर आगामी कार्यक्रमों को लेकर कार्य योजना तैयार की। इस दौरान उनके साथ राष्ट्रीय पदाधिकारी भी मौजूद रहे।
राष्ट्रीय हिंदू युवा वाहिनी की प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक Shimla में हुई। इस बैठक में युवा वाहिनी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रजत छावड़ा मुख्य रूप से मौजूद रहे और आगामी कार्यक्रमों को लेकर रूपरेखा तैयार की गई। रजत छावड़ा ने कहा कि राष्ट्रीय हिंदू युवा वाहिनी ने देश भर में करीब डेढ़ माह पहले एक अभियान शुरू किया है, जिसके तहत आगामी दिनों में देश के 300 जिलों में राष्ट्रीय हिंदू युवा वाहिनी के सदस्य जनसंख्या नियंत्रण कानून और एक देश एक कानून की मांग को लेकर केंद्र सरकार को ज्ञापन सौंपेंगे। रजत छावड़ा ने बैठक में विचार विमर्श किए गए तमाम मुद्दों व पहलुओं की भी जानकारी दी।
और उद्देश्य तो राष्ट्रीय हिंदू युवा वाहिनी का जिस दिन से शुरू हुई है, उसका यही रहा है कि मेरी कोई जाति नहीं, मैं सिर्फ हिंदू हूँ। देश के अंदर जातिवाद के कैंसर को खत्म करना है, सारे हिंदू भाइयों को एक ही मंच पर लाकर छत्तीस बिरादरियों के साथ हिंदुत्व और देश की सेवा करवानी है। लगभग डेढ़ महीना पहले एक अभियान शुरू किया था जनसंख्या नियंत्रण कानून और एक देश एक कानून के लिए। इसके लिए तीन सौ जिलों में एक साथ ज्ञापन देने की तैयारी चल रही है। लॉकडाउन के चलते कई सारे जिले अभी खुले नहीं हैं, तो उनकी इंतजार की जा रही है और दस दिन पंद्रह दिन के अंदर पूरे भारत देश के अंदर तीन सौ जिलों के अंदर एक साथ ज्ञापन दिया जाएगा। और साथ में हमारे जो माननीय गृह मंत्रालय में श्री अमित शाह जी के पास भी एक ज्ञापन भेजा जाएगा कि इसके ऊपर जल्द से जल्द इसको प्रायोरिता पर लेते हुए एक देश एक कानून, जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेके जितने जाति वर्ग हैं सभी को अपने संविधान के दायरे में लेके।
Bureau report, city channel, Shimla.